नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं aloo ka kachaloo. अगर इसे हमें सुबह सुबह बना के खाते ना तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो ये आलू का कचालू मैं एकदम स्टेप बाय स्टेप और यूनिक तरीके से बताने वाला हूँ, तो प्लीज़ इस वीडियो में बने रहिए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर आलू का कचालू बनाने के लिए छोटे-छोटे आलू ले लिया है। अगर वेट की बात करूँ ये आधा किलो है। तो आलू का कचालू बनाने के लिए हमें बड़े आलू नहीं लेना पड़ेगा, छोटे वाले आलू आप लीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। तो छोटे जो आलू मैंने लिया है उनको कुकर में ऐड कर दूंगा ताकि बॉईल होके अच्छे से पक जाएं। तो यहाँ पर छोटे आलू कुकर में ऐड हो गए हैं और अब मैं यहाँ पर ऐड करूँगा एक चम्मच नमक। तो मैं नमक ऐड कर दूंगा ना तो आलू अच्छे से पक जाएंगे और अच्छे से स्वादिष्ट लगेंगे। तो इसे हमें एक सीटी बजने तक हमें पकाना है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ एक सीटी बजना चाहिए। अगर दो या तीन सीटी बज जाएंगी तो हमारे जो आलू है ना वो एकदम भरता बन जाएंगे। तो इसलिए हमें सिर्फ और सिर्फ एक सीटी लगाना है और जब एक, एक सीटी बज जाए ना तो तुरंत आपको फ्लेम को ऑफ कर देना है और फिर उसे ठंडा होने के लिए रख देना है। तो यहाँ पर हमारा ठंडा हो गया है, कैप को निकालते हैं। तो कैप निकालने के बाद मैं आपको अब दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, एक भी आलू हमारे भरता नहीं हुए हैं, एकदम अच्छे से पके हुए हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, टूथपिक मैंने यहाँ पर लिया है और इसको यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। ये देखिए एकदम मस्त यहाँ पर हमारा आलू पका हुआ है। और इसको हम क्या करेंगे, छिलके उलके सब उतार लेंगे और साइड में रखेंगे। तो अब हम चलेंगे आलू का कचालू बनाने की तरफ। तो मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ले लिया है और इस कढ़ाई में मैं यहाँ पर ऐड करूँगा बड़े चम्मच से एक चम्मच सरसों का तेल। तो आलू का कचालू बनाते हैं ना सरसों के तेल से, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तेल गर्म हो जाए तब हम यहाँ पर आधा चम्मच डाल देते हैं जीरा। आप यहाँ पर राई का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और लहसुन अदरक का पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चुट एक चुटकी हल्दी पाउडर, एक चुटकी लाल मिर्च पाउडर, एक चुटकी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और इसी के साथ मैं यहाँ पर ऐड करूँगा एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर। इन सभी का इस्तेमाल कीजिए। और खट्टा फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर डाल देता हूँ आमचूर पाउडर। आप नींबू का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन मसालों को मैं अच्छे से पका लूँगा। जब तक इनकी खुशबू नहीं आती है तब तक ऐसे ही आपको चला चला कर इनको पकाना है मसालों को। जब मसालों से खुशबू आने लगे तब हमें यहाँ पर डाल देना है आलू, छोटे वाले आलू। ये देखिए मैं इनके छिलके उतार लिया था, ये देखिए। तो छोटे आलू बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं।
कचालू बना के खाने में, ख़ासतौर सुबह में, जब सर्दियों के मौसम में सुबह सुबह में अगर हमें कचालू मिल जाए ना तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। और यहाँ पर हम ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक और फ्रेशनेस के लिए यहाँ पर डाल देंगे हरी धनिया की पत्तियाँ। और अब हमें क्या करना है, इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है दोस्तों। अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सभी जो आलू में ना वो मसाले अच्छे से लग जाएं। तो आपको यहाँ पर हल्के हाथ से मिक्स करना है ताकि हमारे आलू फूटे नहीं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारे आलू कचालू बनके तैयार हो गए हैं। इस तरह बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे खाने में। ये देखिए, तो आलू का कचालू का video आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगे तो video को लाइक करिएगा और चैनल को Subscribe करिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट video में।